MP UP की बॉर्डर को जोडने वाला National Highway 44 पर एक तेज रफ्तार कंटेनर का तांडाव देखने को मिला है कंटेनर ने ऐसा कहर बरपाया कि हाईवे किनारे रहने वाले किसान को लाखों का नुक्सान हुआ और उसका परिबार भी बाल बाल बच गया चंद सेकंड में ही बहलक पती से रोड पर आ गया हादिसे के वाद से पूरा परिवार दहसत में है घटना सागर जले के बांधरी थाना छेतर में हुई है जहां भूते से बरी टेक्टर ट्राली को बचाने के चकर में कंटेनर बेकाबू हो गया और सीधा हाईबे किनारी बने मकान से जाता कराया लेकिन इसके पहले मकान के बाहर दाखे ट्राली थ्रेसर अल्टो कार पाईप मसीन सहथ अन्न सामान को चपेट में ले लिया इसमें के अलाबा मकान में भी दरारे आईई है और जो जो जोपड़ी नुमा मकान था बाहर पूरी तरह से टूट गया है गटना के समय मकान के कमरों में और भी लोग मूझथ थे इसमें अल्टो कार और टेक्टर पूरी तरह से चकना चूर हो गए बही टेक्टर ट्राली त्रेसर को भी भारी नुक्सान हुआ है यह घटना ग्रांट गाउं के पास हुई है इसके किसान लखनलाल ठाकोड ने बताया कि घटना के समय बच पर ही थे इसमें बेबाल बाल बच गए लेकिन चंद सेकेंड में ही उनका लाखों रुपए का नुक्सान हो गया बह अब रो पाई कैसे कर पाएंगे के पास में लाजन शी ठागर भी हाँ पर अब जन्हानी जन्हानी किसी की नहीं है किसी बिलाशकी ना चक्ति है तो फुटबान तरह है ना कि हमाई हास्ता हो जाता हुए और नीचे बनिये दें दूरबचे हो सब्सक्राइब तुर भूए पूरी थेती दली है थेषर खॉंड़री है पूरा ट्रैक्टर मिटगा माना हम तब्मेंद नाम होगा अबरोपर लूट पर आए हमारे पास कुछ निपचा तरब क्या चाहते हैं हम तो नुक्सान चाहते हमां ट्रैक्टर अठ् प्रेटर रखाता थ्रेशर रखीती और भी यह आया तो सिधा उनको कुछलते हुई और मकान में दला तो क्या काहानी हुई आपके हमारी जीप खतम हो गई ट्रेक्टर खतम हो गया थ्रेशर खतम हो गई मकान छिती ग्रेस्ट दोनों मकान टूर गए पाइप भी मिटेगा है म